वेलकम टू फेमिली कुकिंग कोर्णर सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इस मौसम में सभी लोग एक बार तो गाज़र का हल्वा आज हम आपको गाज़र का हल्वा बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाने के रेसिपी सिखाने वाले है क्योंकि आज कल सभी लोग डायेट कॉंसिय बात जाने वाले ही तो चलिए सुरू करते हैं सभसे पर ले गाजयार अब हम इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे सारे गाजर हम इसा तरीके से ग्रेट कर लेंगे देखिए हमने गाजर ग्रेट करकर रख लिये हैं साथ ही आगे हमने एक टीस्पून इलाइची पाउडर लिया है दो टेबल स्पून मिक्स ट्रैफ टूड लिया है एक कप दूद लिया है हाफ कप गूर लिया है और 125 ग्राब खोया लिया है अब आगे हम एक घी मेल्ट हो जाए इसके बाद हमने जो गाजर ग्रेट करकर रखे है वो इसमें डाल देंगे गेस की फ्लेम हम प्लो रखेंगे अब हम इसे तीन से चार मिनिट तक अच्छी तरीके से पून लेंगे देखिए ग्राजर का कलर थोड़ा चेंज हो गया है और यह अच्छी तरीके से पून गये है अब हम इसमें डूट डालेंगे हमने यहाँ एक कब डूट लिया है अब जब तक की दूट सारा एब्जर्ब ना हो जाए तब तक हम इसे चलाते रहेंगे गेस की फ्लेम हम मिलियम रखेंगे देखिए अब दूदे अब्जर्ब हो गया है अब हम इसमें गूट डालेंगे गूट के हमने चोटे चोटे टुकडे कर लिये है ताकि ये जल्दी से पिगल जाए अब जब तक की गूट सारा पिगल ना जाए तब तक हम इसे चलाते रहेंगे देखिए सारा गूट इसमें पिगल गया है अब हम इसमें खोया डालेंगे खोया भी हम इसमें अच्छी तरीके से मिला देंगे और जब तक सारा खोया इसमें अच्छी तरीके से मिक्स ना हो जाए तब तक हम इसे चलाते रहेंगे खोया डालने से हलवे में रिचने साती है जैसे कि हम हलवाईयों का हलवा खाते है वैसा ही टेस्ट आता है देखे सारा खोया इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है अब हम इसमें इलाची पाउडर डालेंगे इलाची पाउडर डालने के बाद हम इसमें मिक्स ट्रैफ्रूट डालेंगे इस सब को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे अब हम गैस की फ्रेम ओफ कर देंगे तो तैयार है हमारा हेल्दी और टेस्टी गुड़ वाला गाजर का हलवा आपको हमारी रेसेपी कैसे लगी है कॉमेंट बाद कर देंगे में जरूर बताना ऐसे ही नए नए रेसेपीस के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और इसे सेट कीजिए थेंक यू फॉर वाचिंग